हाँ, अभी तो जब यहाँ पहुँचे हैं, क्योंकि मैंने देश की मीडिया से वादा किया था, जो जो मैंने वादे पूरे किए वो सारे मैंने वादा पूरे किए। देव प्रकाश मधुकर को सरेंडर कराने का वो किया, उसके बाद सभी जांच चल रही, जांच में भाग ले रहे हैं। और नारायण साकार हरि आज यहाँ इस अपनी जन्मभूमि पे, जो बहादुर नगर है, पटियाली है, ये कासगंज जनपद में उत्तर प्रदेश में है पटियाली, उसमें यहाँ स्थापित है। और यहाँ 2013 में आए थे नारायण साकार हरि, उसके बाद 2023 में एक दिन के लिए आए थे। वो एक दिन के लिए जो उन्होंने अपने बी आर एस से, जो पेंशन के समय जो भी सरकार से धन मिला उसको यहाँ बनाया लगाया। 2023 में आके उन्होंने यहाँ के लोगों को ही सौंप दिया कि ये सब आपका है, और उसके बाद अपना कोई संबंध नहीं रखा। और 2023 के बाद अब जब इच्छा थी, यहाँ के लोगों की भी बड़ी आस्था थी, श्रद्धा थी, भक्ति थी, तो उस आधार पर यहाँ हमने उनसे अनुरोध किया कि आप वहाँ पहुँचें, क्योंकि मैं यहाँ उस दौरान आया था जब एटा, अलीगढ़ और मैनपुरी और हाथरस आया था, तब यहाँ भी आया था, लोगों से मिला था, जो कुछ डिसीज़ की फैमिली थी, इंजर्ड फैमिली थी, उनसे मिला था। तो उनकी इच्छा थी सबकी, तो मैंने कहा आप यहाँ आइए और यहाँ प्रवास कीजिए, अब यहाँ स्वास्थ्य लाभ भी लेंगे और यहाँ प्रवास भी करेंगे। आगे प्लान ऑफ एक्शन ये है कि हमारी जो कमेटियां हैं, जिला स्तर की जो कमेटी हैं, उनसे नारायण साकार हरि ने भी प्रार्थना की कि उनके पास तो कुछ है नहीं, उन्होंने अपने जीवन में कभी नोट वोट तो मांगा नहीं, ना उनके पास है जो कोई इस तरह का ना व्यवस्था है। तो उन्होंने जिला कमेटियों से पिछले में प्रार्थना की थी उन्होंने कि वो जो मृतकों के परिवार हैं उनसे सद्भावनापूर्वक मिलें और तन मन धन को समर्पण करके उनके साथ सहयोग करें, इंजर्ड को जब तक इंजर्ड रहे उसके परिवार को करें और मृतक के परिवार को पूरे जीवन भर सहायता दें तन मन धन से। हम चाहते हैं, नारायण साकार हरि चाहते हैं, मानव मंगल मिलन सद्भावना समागम चाहता है कि किसी की बहन बेटी अगर वो पढ़ रही है तो शिक्षा के लिए अधूरी न रहे किसी गार्जियन के चले जाने से। किसी बहन बेटी का विवाह होना है तो विवाह में कोई कमी न रहे, क्योंकि मानव मंगल मिलन सद्भावना समागम की हम लोगों ने कामना की है, इच्छा की है और उसी सत्य के मार्ग पर सदैव उन्होंने चलना सिखाया है और चल रहे हैं और सभी उनके अनुयायी चलते हैं।